नमस्कार दोस्तो बारत्य खिलाडियों से स्लेजिंग करना पड़ गया इंग्लेंड टीम को भारी जी आँ दोस्तो पूरी ख़बर जानने के लिए वीडियो अन तक जरूर देखे बारत और इंग्लेंड के मुकाबलों के दोरन खिलाडियों के बीश तकरार होना आम बात है 10-20 टेस्ट में मुहमद सिराज इंग्लेंड के खिलाडियों से उलचते नजर आए दरसल सिराज आज अपनी लेय में लग रहते और काफी जादा एग्रेसिव तरीके से बॉलिंग कर रहे थे उन्हों ने इंगलिन के बैस्मेन को काफी जादा तंक किया भारत को पेहली सफलता भी मुहमद सिराज ने ही दिलाई मौमद सिराज आज शांदर लाए में और बहुत एग्रिसिव नजर आ रहे थे दोस्तो इसी बीश मौमद सिराज और सैम करन के बीच जबदस मुकाबला देखने को मिला सैम करन ने मौमद सिराज को छेडने की कोशिश की जिसका सिराज ने शांदर तरीके से जवाब दिया इसके बाद सिराज करन को लगाता स्लेच कर रहे थे और हर गेंद के बाद उनके पास जाकर उन्हें स्लेच करने की कोशिश कर रहे थे तो वही करण भी अपने अंदाज में उन्हें जवाब देने से पीछे नहीं आटे सिराज उन्हें लगातर बाउंसर डाल रहे थे जिससे करण ठीक से खेल नहीं पाए दोनों के बीच यह मुकामला देखने लायक था इसी बीच भुमरा ने भी शांदार बॉलिंग कर अपने नाम पाच विकेड हासिल कर ली इंगलेंड की दूसरी पारी 303 रन पर सिमेट गई और भारत को 208 का लक्षा दिया गया है दोस्तों क्या टीम इंडिया यह मैच जीत पाएगी कमेंट कर जरूर बताईएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद